एपिसोड की शुरुआत में दिखाते हैं कि किंसु का बात सुनकर किंग काफ़ी ज़्यादा भड़क जाता है और किंसु पर हमला करने के लिए आगे बढ़ने लगता है। ये देखकर मिंगू उसे संभलने के लिए कहती है, लेकिन किंसु उसके सामने आते हुए कहते हैं कि तुम ज़्यादा चिंता मत करो, वो मुझे छू भी नहीं पाएगा। वहीं पर किंग मिंग्यू को बुरा भला बोलते हुए आगे बढ़ते हुए कहता है कि तुम दोनों को मैं एक साथ खत्म कर दूँगा। ये बोलकर वो उस पर हमला करने ही वाला होता है कि तभी कोई उसे ही एक झापड़ा लगा देता है, जिससे वो काफ़ी दूर जाकर फेंका जाता है। वो जल्दी से खुद को संभालते हुए कहता है कि आखिर किसकी इतनी हिम्मत हो गई है। तभी गेट कीपर कहता है कि मेरी हिम्मत हो गई है। उसे देखकर किंग काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है और कहता है कि तुम तो युवा का गेट कीपर हो ना, जिसने कि एक बार ग्रेट एम्पायर का एक अटैक का भी सामना किया था। ये सुनकर किंसु काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है और सोचता है, क्या ग्रेट एम्पायर का एक अटैक का सामना किया था? मुझे तो इसके बारे में बिल्कुल भी नहीं पता था कि गेट कीपर का ऐसा भी कोई हिस्ट्री होगा। पास्ट में तो ग्रेट एम्पायर इनविंसिबिलिटी का प्रतीक हुआ करते थे। वो एक हाथ से पूरा वर्ल्ड को क्रश कर सकता था और एक फिंगर से पूरा आसमान को। वहीं पर किंग उसे देखकर कहता है कि मैंने सुना है कि गेट कीपर को दुनिया का कोई भी परवाह नहीं है और तभी आगे आते हैं जब युवा बहुत ही बड़ी मुसीबत में हो। गेट कीपर उसे देखकर कहता है कि मैं एटीन Son Of God का प्रोटेक्टर हूँ। ये सुनकर तो वो और भी ज़्यादा हैरान हो जाता है और सोचता है कि आखिर किंसु का लक कैसा है कि उसने गेट कीपर को अपना प्रोटेक्टर बना लिया है। वहीं पर वो आगे कहता है कि तुमने रूल तोड़कर एटीन Son Of God पर हमला कर दिया है, मैं एटीन Son Of God का प्रोटेक्टर होने के कारण तुम्हें खत्म कर सकता हूँ। ये सुनकर किंग काफ़ी ज़्यादा डर जाता है और कहने लगता है कि एटीन Son Of God, मैं तुम्हें अभी के अभी एक एक्सप्लेनेशन देता हूँ, तुम जल्दबाजी मत करो। किंसु कहता है कि हाँ चलो जल्दी से एक्सप्लेन करो। वो किंसु से कहता है कि अगर तुम मेरे मून गॉड डायनेस्टी के हेवनली प्राइड को हरा देते हो तो मैं तुम्हें अपने कंट्री का डायरेक्टर बना दूंगा। किंसु कहता है कि चेन फैन को मैंने पहले ही मार दिया है, क्या तुम्हारे पास कोई और हेवनली प्राइड है? तभी वहाँ पर मिंग्यू के बाकी के भाई बहन आकर किंसु को चैलेंज करते हैं। उन लोगों को देखकर मिंग्यू काफी ज़्यादा हैरान हो जाती है और बताती है कि ये लोग मेरे भाई बहन है, किंग का बचा हुआ संतान यही लोग हैं, लेकिन उनका क्वालिफिकेशन और कल्टीवेशन ऑर्डिनरी है, मुझे नहीं पता क्यों वो लोग आपको चैलेंज करने का हिम्मत कर रहे हैं। ये देखकर बाकी के लोग भी काफी ज़्यादा हैरान हो गए होते हैं। तभी किंग कहते हैं कि एटीन Son Of God, जरा यहाँ पर ध्यान दीजिए। ये बोलकर वो अपने एंसेस्ट्रल लैंड में से एक बहुत ही बड़ा मून जैसा दिखने वाले मेटीरियल निकालता है। जैसे वो उसे निकालता है किंसु के दिल में थोड़ा सा दर्द होने लगता है। उसे देखकर किंसु कहता तो क्या ये वही है जिसने मेरे लाइफ को ट्रिबुलेट कर दिया था? उसी के बारे में सभी लोग बातें करने लगते हैं कि लेजेंड ये कहते हैं कि वो मून पर से गिरा था। मून गॉड डायनेस्टी का फर्स्ट रूलर को इस मेटीरियल का अपॉर्चुनिटी मिला था और उसने ही मून डायनेस्टी को स्टेबलाइज भी किया था। उनकी बातें सुनकर किंजू मिंगू से पूछते कि क्या इस वर्ल्ड में अभी भी मून है? अगर है तो मैंने पहले इसके बारे में क्यों नहीं सुना? वो बताते कि हमारे डायनेस्टी के रिकॉर्ड के अनुसार इस वर्ल्ड में पहले एक ब्राइट मून हुआ करता था जो कि मून स्टार के नाम से जाना जाता था, लेकिन उसके बाद Red Moon नाम के इंसिडेंट हुआ था जिससे पूरा का पूरा मून अचानक लाल हो गया था और उसके साथ साथ कुछ बहुत ही बड़ा हॉरिबल चीज भी हुआ था। उसके बाद मून अचानक गायब हो गया था और अभी तक अपीयर नहीं हुआ है। लेजेंड ये कहते हैं कि मून स्टार पर एक गॉड का जन्म हुआ था और उसने ग्रेट टेरर को लीड भी किया था। उसके बाद का डिटेल हमारे रिकॉर्ड में रिकॉर्ड नहीं है। वहीं पर किंग कहता है कि एटीन Son Of God, ये मून गॉड डायनेस्टी का डिवाइन स्टोन है और डिवाइन स्टोन वॉइड स्पिरिट को जन्म दे सकता है। वॉइड स्पिरिट गॉड का लेगेसी होता है जो कि मिस्टीरियस और अनप्रिडिक्टेबल होता है। स्वालो और ट्रांसफॉर्म करने के बाद वो बैटल पावर में एनहांस किया जा सकता है। ये बोलकर वो अपने बाकी के संतान को उसे डिवोर करने के लिए कहता है, इसलिए वो सभी के सभी लोग जाकर उसे ऑब्जर्व करना स्टार्ट कर देते हैं। ये सब देखकर मिंगू उन लोगों को समझाने की कोशिश करने लगती है कि वो सब ऑब्जर्व मत करना, मैंने रिकॉर्ड में पढ़ा है कि वो सब सिर्फ इविल स्पिरिट है जो कि सिर्फ तुम लोगों का यूज कर रही है। उसके बात को पूरा करने से पहले किंग उसके बात को वहीं पर काट देता है। ये देखकर उसके बाकी के भाई बहन उसे सुनाने लगते हैं कि तुम काफी ज्यादा डिसलॉयल और काफी ज्यादा अनग्रेटफुल भी हो, तुम तो हमसे बात करने के भी वर्दी नहीं हो, हमें अपनी बातों से कंफ्यूज करना बंद करो। ये बोलकर वो सभी लोग उसे ऑब्जर्व करना कंटिन्यू करते हैं, जिससे वो सभी के सभी लोग काफी ज्यादा ताकतवर हो जाते हैं और पहले से लगभग दस गुना ज्यादा ताकतवर हो गए होते हैं। तभी अचानक वो लोग जितने स्पिरिट को डिवोर किए होते हैं वो सब अंदर से उन लोगों को ही डिवोर करना स्टार्ट कर देते हैं, जिससे उन लोगों को काफी ज्यादा दर्द होने लगता है। लेकिन धोखे के आगे उन लोगों को ज्यादा दर्द महसूस नहीं हो रहा होता है। ये सब देखकर मिंगू कहती है कि क्या अब तुम लोगों को विश्वास हो गया है, उन वॉइड स्पिरिट को डिवोर करना इम्पॉसिबल है, बल्कि वही लोग तुम लोगों को डिवोर कर रहे हैं। किंग तुम लोगों का फ्लेश और ब्लड का यूज करके स्पिरिट को और भी ज्यादा ताकतवर बना रहा है और उसे जगा रहा है। ये सब देखकर किंसु कहता है कि टाइगर अपने बच्चों को नहीं खाता है, क्या तुम्हें जरा सा भी गिल्टी फील नहीं हो रहा है? किंग कहता है कि मैंने ही उन लोगों को जन्म दिया है और अब मैं उनसे ले रहा हूँ, और वैसे भी उनके सेक्रीफाइस से इस कंट्री का ओनर दोबारा से रीजनरेट हो जाएगा। ये सब सुनकर किंसु को उससे घिन आने लगती है और वो कहता है कि तुम ऐसे बातें कर भी कैसे सकते हो, तुम तो सच में एक बीस्ट निकले। किंग चिल्लाते हुए कहता है कि तुम मुझे जितना चाहे उतना बुरा भला बोल सकते हो, वैसे भी मैंने उन लोगों को तुम्हारे लिए प्रिपेयर किया है। वहीं पर वो सभी के सभी लोग बीस्ट में बदल चुके होते हैं। ये सब देखकर किंसु कहता है कि वो लोग पहले से ताकतवर तो हो गए हैं, लेकिन मेरे लिए अभी भी काफी नहीं है। किंग कहता है अगर ऐसी बात है तो ठीक है, तुम देखना कंटिन्यू करो। वहीं पर वो सभी के सभी डीमन अब एक दूसरे को ही खाकर डिवोर करना स्टार्ट कर देते हैं। ये सब देखकर किंग किंसु से कहता है अब इसके बारे में तुम्हें क्या कहना है, तुमने ही कहा था कि इतना ज्यादा ताकत काफी नहीं है, तो अब देखना कंटिन्यू करो। वहीं पर वो सातों के सातों एक दूसरे में फ्यूज होने लगते हैं। ये देखकर सभी के सभी लोग किंग को काफी ज्यादा बुरा भला कहने लगते हैं, लेकिन वो उनकी बातों को पूरी तरह से इग्नोर कर देता है। वहीं पर उन सातों प्रिंस और प्रिंसेस का फ्यूजन के बाद एक बहुत ही बड़ा बीस्ट निकलता है, जो कि निकलने के बाद जोर से चिल्लाने लगता है। उसका आवाज सुनकर सबका दिमाग फटने लगता है। ये सब देखकर कुछ लोग कहते हैं कि ये कोई ऑर्डिनरी मॉन्स्टर नहीं है, क्या एटीन Son Of God अभी भी उसे चैलेंज करना चाहते हैं? वहीं पर सिस्टम किंसु को एक टेम्परेरी साइन इन टास्क देता है और वो होता है कि मून डायनेस्टी के एंसेस्ट्रल मेट्रियोट पर जाकर साइन इन करना। ये सुनकर किंसु कहता है कि मुझे पता था कि ऐसा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जगह पर टेम्परेरी साइन इन टास्क जरूर मिलेगा। ये देखकर king eighteen son of God से पूछता है तो बताओ अब इसके बारे में क्या कहना है। ये सब देखकर मिंगू उससे कहते हैं कि वो मॉन्स्टर काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, उससे हेड ऑन फाइट मत कीजिएगा, आपका ग्रोथ काफी ज्यादा अनलिमिटेड है, स्ट्रॉन्ग होने के बाद आप इससे दोबारा फाइट करने आ सकते हैं। किंसु कहते हैं इसकी कोई जरूरत नहीं है, अभी तक किसी ने भी मुझे मेरा पूरा ताकत यूज करने पर मजबूर नहीं किया है। ये बोलकर वो उससे फाइट करने चला जाता है। ये देखकर किंग कहते हैं कि तुम काफी सालों तक जी चुके हो, लेकिन आज तुम्हारा मरने का दिन आ गया है। और यही बोलने के साथ यहीं पर इस एपिसोड की एंडिंग हो जाती है। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक comment शेयर के साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ गुड डे।